Hello students, so our question is, a car travels a distance d on a straight road in 2 hours and then return to the starting point in next 3 hours. Find average speed of the car. तो बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है। तो एक कार है जो भैया मान लेते हैं ये ए पॉइंट है और यहाँ से डी डिस्टेंस दूर एक बी पॉइंट है। तो वहाँ कितना टाइम लिया इसने जाने में? 2 आवर्स। और बी से ए वापस आने में कितना टाइम लिया? 3 आवर्स। तो बेटा डिस्टेंस तो उतनी ट्रेवल करी है कि नहीं? तो एवरेज स्पीड निकालना है आपको, तो एवरेज स्पीड क्या होता है बेटा? Total distance divide by total time. तो टोटल डिस्टेंस कितना हुआ बेटा? डी जाने का और डी वापस आने का। और टोटल टाइम कितना हुआ बेटा? 2 घंटे जाने के और 3 घंटे वापस आने के। तो D plus D two D और टू प्लस थ्री फाइव। तो यही आपका फाइनल आंसर होगा, ठीक है।